नमस्कार, आज हम स्नातक तृतीय वर्ष में जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित आँसू विरह काव्य के बारे में पढ़ेंगे। पूर्व की कक्षा में हम इस के कुछ पद पढ़ चुके हैं। उसमें जैसा कि आँसू एक विरह काव्य है, कवि अपनी विरह वेदना के क्षणों को अपनी विरह वेदना का चित्रण करते हुए बता रहा है। आगे कवि कह रहा है, यह पारावार तरल हो, फैनिल हो गरल उगलता, मथ डाला किस तृष्णा से, तल में बड़वानल जलता। कवि कह रहा है, अपनी विरह वेदना के क्षणों में शीतलता एवं आनंदानुभूति का चित्रण करते हुए कह रहा है कि यह पारावार पारावार यानी सागर तो कवि सागर बता रहा है अपनी वेदना को। कह रहा है कि यह वेदना रूपी सागर जब ऊँची तरंगों में व्याप्त हो गया तो उसमें फैनिल हो गरल उगलता तो उसमें झाग रूपी व्यथा का जहर निरंतर फैलता रहा। गरल यानी जहर, फैनिल यानी झाग। तो कवि कह रहा है कि जब विरह रूपी, वेदना रूपी जो सागर हैं, उसमें उतांग तरंगों से व्याप्त हो गया वह तो झाग रूपी व्यथा का जहर निरंतर फैल रहा है। या यानी झाग के रूप में जैसे ऊँची ऊँची तरंगे उठती हैं समुद्र में तो झाग बनते हैं। तो यहाँ कवि अपनी विरह वेदना को उच्च स्तर बता रहा है, ऊँची तरंग बता रहा है और झाग क्या है, व्यथा के रूप में बता रहा है। आगे कह रहा है, मत डाला किस तृष्णा से। कवि कह रहा है कि जैसे जैसे हृदय को उसी तल से मत डाला। कैसे? जैसे समुद्र के तल में वाड़ा अग्नि उसे मत डालती है, यानी बड़वा अग्नि जो है समुद्र के तल को मत डालती है, उसी तरह है मेरे हृदय को तल तल को क्या कर दिया, मत डाला है। यानी कवि ऐसे कह रहा है कि इससे क्या है, किससे कि विरह वेदना में तृष्णा तृष्णा के कारण हृदय अधिक संतप्त बन रहा है और विरहा अग्नि अधिक बढ़ रही है या अधिक भड़क रही है। कवि आगे कह रहा है कि निश्वास मलय में मिलकर छापत छू आएगा, अंतिम किरणें बिखरा कर हिमकर भी छिप जाएगा। कवि आगे कह रहा है कि ऐसी स्थिति में, पूर्व में जो अपनी स्थिति बताई है, ऐसी स्थिति में, में मेरी गर्म श्वासें क्या करेंगी? निश्वास यानी जो विरह के कारण उच्च श्वास है वो गर्म हो गई है, इसके कारण क्या है कि मेरी गर्म साँसें मलय में मिलकर, मलय यानी मलय पवन से मिलकर निसीम आकाश में फैलेगी। छायापथ यानी आकाश छू आएगा, यानी मेरी गर्म साँसें मलय की जो पवन है उससे मिलकर निसीम जो आकाश है वहाँ तक फैल जाएगी। अंतिम किरणें बिखरा कर, ऐसा हो जाने पर अपनी अंतिम किरणों को फैलाकर कौन? चंद्रमा भी, हिमकर यानी चंद्रमा भी छिप जाएगा। ऐसे में अपनी अंतिम किरणों को चंद्रमा भी फैला करके अस्त हो जाएगा। अर्थात अतिशय वेदना से उत्तप्त श्वासों का प्रसार बढ़ जाएगा, जिससे चंद्रमा का साहस भी छिप जाएगा। यानी उसकी जो शीतल है, शीतल किरणें वो मेरे विरह की जो सांस है, श्वास है, उससे जो मलय पवन है वह गर्म होके आकाश में फैल रही है, तो उसकी गर्मी के आगे वो भी छिप जाएगा। यहाँ आगे कवि कह रहा है, चम चमकूँगा धूल कणों में, सौरभ हो उड़ जाऊँगा, पाऊँगा कहीं तुम्ही तो ग्रह पथ में टकराऊँगा। कवि कहता है कि विरह विरह वेदना के उत्ताप में मैं क्या करूँगा, धूल कणों में, यानी मैं धूल कणों में चमकने लगूँगा और सौरभ हो उड़ जाऊँगा। सौरभ यानी सुगंधित जो मकरंद है वो बनके मैं उड़ जाऊँगा।
तथा अपने प्रियतम को यदि कहीं पा सकूँ तो कठिन पाऊँगा कहीं तुम्ही तो। तुम्ही तो कौन? अपने प्रियतम के लिए कह रहा है कि मैं तुम्हें अगर कहीं पा सकूँ तो कठिन से कठिन अवरोधों में कठिन ग्रह पथ में टकराऊँगा, यानी चाहे कितने भी कठिन से कठिन अवरोध हो वहाँ मैं तुमसे टकराऊँगा। यानी समस्त कष्टों को सहन करते हुए मैं अंततः मेरे प्रियतम से मिलने की आशा रखता हूँ, उसको प्राप्त करूँगा। आगे कवि कह रहा है, इसी क्रम में कह रहा है कि जो घनीभूत पीड़ा थी मस्तिष्क में स्मृति सी छाई, दुर्दिन में आँसू बन के वह आज बरसने आई। यह वैसे महत्वपूर्ण पद है। इसमें कवि कह रहा है कि जिस प्रकार आकाश में मेघ सघन हो जाते हैं और फिर निरंतर जल वर्षण करते हैं, उसी प्रकार मेरे चेतना रूपी आकाश में प्रिय मिलन के समय की स्मृतियाँ घिर के सघन हो गई हैं। यहाँ कवि जो है प्रियतम की स्मृतियों को याद करने से उनके विरह वेदना में जो वृद्धि हुई है, जो उसके बारे में कह रहा है। कवि कह रहा है कि जो घनु घनीभूत पीड़ा थी, यानी जो पीड़ा थी घनीभूत कैसे, जिस तरह आकाश में मेघ छाते हैं और फिर आपस में मिलके सघन हो जाते हैं, आकाश को पूरे को ढक लेते हैं, उसके बाद में ही क्या है, जल वर्षा करते हैं। उसी प्रकार मेरे चेतना रूपी आकाश में प्रियतम की स्मृतियाँ हैं, वह सघन होके छा गई है। इस वेदना की गहरी अनुभूति से मेरे, मेरा मन क्या है, व्यथित हो रहा है और अब प्रियतम के विरोग, वियोग के कारण मैं विषम परिस्थितियाँ अनुभव कर रही हूँ और उस वेदना के घनीभूत बादल आंसुओं के रूप में बरस रहे हैं। दुर्दिन में आँसू बन के वह आज बरसने आई, यानी दुर्दिन यानी बुरे दिन। अब बुरे दिन यहाँ कवि ने अपने विरह के दिनों को कहा है और कह रहे हैं कि आज इन विरह के दिनों में वो स्मृतियाँ जो हैं बादल रूप में छा गई मेरे चेतना में और आँसू बन के बरसने आ गई। बादल बरसते हैं तो पानी आता है और जब व्यक्ति का हृदय दुखी होके बरसता है तो उन, उसकी आँखों से अश्रुधारा प्रवाहित होती है। यहाँ कवि यह कहना चाह रहा है। आगे कवि कह रहा है, मेरे क्रंदन क्रंदन में बजती क्या वीणा जो सुनते हो धागों से इन आँसू के निज करुणा पट बुनते हो। आगे कवि इसी क्रम में कह रहा है कि विरह व्यथित कवि प्रिय से प्रश्न कर रहा है, क्या कर रहा है कि क्या तुम मेरी करुणा दशा से विचलित हो, मेरी क्रदन में बजती क्या वीणा। कवि कह रहा है कि तुम्हारी मिलन गाथा की स्मृति से मेरे हृदय में करुणा भर देती हो, तब मेरा हृदय क्रंदन कर उठता है। क्या कभी तुम्हें व्यथा भरी करुण स्वरों वाली मेरी हृदय रूपी वीणा की आवाज़ सुनाई देती है? यानी मेरा हृदय विरह में वीणा के जैसे बजने लग गया, क्या तुम्हें उसका स्वर भी सुनाई देता है? कवि कहना चाह रहा है क्या तुम तुमने कभी मेरी पीड़ा को अनुभव किया है? आगे वह कह रहा है कि धागों से इन आंसुओं के निज करुणा पट बुनते। कवि कह रहा है कि मेरे नेत्रों से प्रवाहित हुए अश्रुओं की धारा के तार क्या तुम्हारे हृदय में करुणा के वस्त्र बुनते हैं। करुणा पट यानी करुणा रूपी वस्त्र। कौन? मेरे जो आंसुओं से लगातार जो दुखी मन से अश्रुओं की धारा है उनके तार तुम्हारे हृदय में, तार तो क्या निकल रहे हैं, आंसुओं की जो धारा है वो, और पट करुणा रूपी पट कहाँ प्रियतम के हृदय में बन रहा है। क्या प्रश्नात्मक शैली में कवि अपने प्रियतम से प्रश्न पूछ रहा है। अर्थात करुणा व्यथा से पीड़ित तथा इस कारण निरंतर अश्रुधारा बहाने पर मेरे प्रियतम क्या तुम्हारी संवेदना जागृत होती है, यानी मेरे दुख से क्या तुम्हें दुख अनुभव होता है। आगे कवि कह रहा है कि रो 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 के सिसक सिसक कर कहता मैं करुण कहानी, तुम सुमन नोचते सुनते करते जानी अनजानी। कवि कह रहा है कि मैं रो रो के और सिसक सिसक के अपनी वेदना भरी करुण कहानी कहता हूँ, लेकिन तुम क्या करते हो, तुम मेरी सुमन नोचते, सुमन अर्थात मेरे जिस तरह पुष्प कोमल होता है उसी तरह मेरी भावनाएँ भी क्या हैं, कोमल हैं। तो तुम मेरी कोमल हार्दिक भावनाओं को अनसुनी करते हो, नोचते यानी उन उनको सम्मान नहीं देते, उनको अनसुना कर देते हैं, यानी मेरी भावना रूपी पुष्पों को तुम मसल देते हो।
और नितांत अजीब सा करते जानी अनजानी, जानी अनजानी यानी जैसे तुम मुझे जानते नहीं हो, इस तरह का अजीब सा व्यवहार मेरे साथ करते हो। आगे कवि कह रहा है कि मैं बल खा जाता था, मोहित बेसुध बलिहारी, अंतर के तार खींचे थे, तीखी थी तान हमारी। कवि कह रहा है कि मैं विरह व्यथा से पीड़ित होकर तुम पर मुग्ध होके बल खा खा जाता था, यानी बलिहारी हो जाता था तुम पर, और तुम पर अपना सर्वस्व लुटाता था, मोहित बेसुध बलिहारी। पूर्व में मैं तुम्हारे कारण अतिशय कष्ट झेल, झेलता था और मेरे हृदय के अंतर के तार खींचे थे, यानी अंतर यानी हृदय के, मेरे हृदय के प्रेमिल भावों से मधुर स्वरों को तुमने अनसुना कर दिया। आगे वह कह रहा है कि फिर भी मेरी भावनाएँ निरंतर तीखी थी तान हमारी, तीखी थी तान हमारी यानी फिर भी मेरी भावनाएँ निरंतर प्रबलता से व्यक्त होती रही थी और मैं हृदय से तुम पर समर्पित हो गया। इसी के परिणाम स्वरूप मुझे इतनी विरह वेदना का अनुभव करना पड़ रहा है। इसके आगे का अंश हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।